Hello everyone, once again welcome back to my channel. Friends, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मेरे 60 प्लांट की Cutting Update. बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। ये सारी कटिंग से मैंने सितंबर फर्स्ट से लास्ट तक के बीच में किया, सबका बहुत अच्छा रिजल्ट मुझे मिला है। ये मेरे फ्रेंड गार्डन के कुछ कटिंग्स है और कुछ टेरेस गार्डन के कटिंग है, वो अलग अलग मैंने रखा है, तो अलग अलग वीडियो शेयर करूँगी। सबसे पहले आप अगर मेरे चैनल पे पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए बेल आइकन के साथ। तो ये जो कटिंग है फ्रेंड्स, ये है फाइकस। तीन कटिंग मैंने छोटे से एक प्लास्टिक की बोतल में लगाया है और काफ़ी अच्छी इनकी ग्रोथ है। और इसी के पास ये है कनेर। कनेर ये पिंक कलर का है और डबल पैटर्न के है। एक ही छोटा सा पीस मैंने ग्रो किया है, ये भी छोटे से प्लास्टिक की बोतल में। और इसके रूट्स आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से ये प्लांट ग्रो हो गया है। और यहाँ पर है हाइब्रिड बिन का, इसकी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया था और रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिला है मुझे। और यहाँ है पेंटास। पेंटास के दो कलर मैंने एक ही पॉट में ऐड किया है। पूरे साल भर ये प्लांट फ्लावरिंग करता है, इसे अपने घर में ज़रूर ऐड करना चाहिए। और ये है एक क्रोटन। क्रोटन की ये वैरायटी मेरे पास था नहीं, तो मैं अपने फ्रेंड से छोटा सा एक पीस लेके आई थी, उसी को कटिंग के थ्रू ये ग्रो किया है। क्रोटन की इस बार मैंने दो तीन वीडियो आपके साथ शेयर किया है कि पानी में कैसे ग्रो कर सकते हो और मिट्टी में। और इसे भी मैंने, ये करली लीव्स वाली क्रोटन है, इसे भी मैंने ग्रो किया है। क्रोटन को कटिंग से ग्रो करना बहुत ही इजी होता है। ये भी दूसरे कलर का क्रोटन है, तो वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर आई बटन में इसका लिंक शेयर कर दूंगी, तो आप देख सकते हैं कि पानी में कैसे ग्रो कर सकते हैं। और यहाँ पर एक छोटा सा देसी बलसम, उसे भी कटिंग से मैंने इसी पॉट में लगा दिया था। और यहाँ पर भी देखिए क्रोटन के कितने सारे प्लांट हैं, सबको मैंने इसी पॉट में लगा दिया है और सबका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा है। क्रोटन को अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करना चाहिए होता है, क्योंकि कलरफुल ऐड करने के लिए बहुत अच्छा ये प्लांट होता है। और ये है देखिए हिबिस्कस, जिसे गुड़हल, ये डबल पैटर्न का पिंक कलर का है और ये भी रेड कलर का एक हाइब्रिड वैरायटी। गुड़हल एक ऐसा फ्लावर प्लांट होता है फ्रेंड्स, ये बिना तके पूरे साल भर फ्लावरिंग करता है और कटिंग से इसे ग्रो करना बहुत ही इजी होता है। और इसमें देखिए मैंने छोटे से पॉट में कम से कम चार से पाँच कटिंग एक ही साथ लगा दिया है और सारे कटिंग बहुत ही अच्छा मेरा चला है। बहुत सारे मैंने इस बार गुड़हल की कटिंग ग्रो किया है। और यहाँ है फ्रेंड्स ये इसे ब्लीडिंग हार्ट कहते हैं, बहुत ही सुंदर इनके फ्लावर्स होते हैं। और मेरा ये प्लांट आप देख सकते हैं कटिंग से ग्रो किया और कितनी हाइट है इसकी, बहुत ही स्पीड से ये प्लांट ग्रो हो गया है। और छोटे से पॉलीथीन में मैंने इसे ग्रो किया है और इसकी ग्रोथ आप इस टाइम देख सकते हैं। अक्टूबर फर्स्ट है, मैंने सितंबर फर्स्ट में इनकी कटिंग की थी, तो वन मंथ में बहुत अच्छा मुझे रिज़ल्ट मिला है इस प्लांट के साथ। और इनकी फ्लावर्स बहुत ही खूबसूरत होते हैं।
और यहाँ पर है ये एस्पेरागस। एस्पेरागस के बल्ब्स होते हैं, उनको डिवाइड करके अगर हम लगा देते हैं तो इनकी cutting बहुत अच्छी चलती है, कभी भी इनके बल्ब्स ख़राब नहीं होते हैं। और एवरग्रीन प्लांट हैं, पूरे साल भर इनकी ग्रीनरी ऐसे ही बनी रहती है। आप हैंगिंग बास्केट में इस प्लांट को लगा सकते हैं या वैसे कोई फ्लैट पॉट में भी आप लगा सकते हैं। और यहाँ पर देखिए ये देसी वाली चांदनी बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करता है। अगर आपको आपके गार्डन में हमेशा के लिए अधिक फ्लावर किसी प्लांट से लेना है तो चांदनी को ज़रूर ऐड करना चाहिए होता है, क्योंकि इनके फ्लावर वाइट कलर के होते हैं और ग्रीन लीव्स में देखने में काफ़ी सुंदर लगता है। और इधर है ये चांदनी का डबल पैटर्न वाला, ये काफ़ी सुंदर वैरायटी होती है। इनमें भी फ्लावरिंग बहुत अधिक होती है, लेकिन इनकी फ्लावर का जो साइज़ होता है वो देसी गुलाब की तरह साइज़ होती है और डबल ट्रिपल पैटर्न होता है, तो देखने में काफ़ी सुंदर लगता है। ये भी बहुत ही अच्छी ग्रोथ पे है और इसे मैंने पॉट में लगा रखा है। और ये है स्पाइडर प्लांट, ये छोटे से दही का डब्बा था, उसी में मैंने एक पीस है cutting इसकी लगा दी है और काफ़ी अच्छी ग्रोथ पे है। स्पाइडर प्लांट हैंगिंग बास्केट के लिए बहुत ही अच्छा प्लांट है। आगे ये सारे cutting मेरे टेरेस गार्डन में रखे हुए हैं। इनमें से सबसे पहला ये प्लांट है वेस्टर्न फर्न। बहुत ही तेज़ी से ये प्लांट ग्रो होता है और इनकी जो cutting फ्रेंड्स इनके बेबी प्लांट होते हैं उनको डिवाइड करके आप साल भर किसी भी टाइम इसे लगा सकते हैं। इंडोर आउटडोर शेड लविंग बहुत ही अच्छा प्लांट है और ग्रीनरी ऐसी रहती है, कभी भी इनकी ग्रीनरी ख़राब नहीं होती है। और यहाँ पर भी एक क्रोटन है, देखिए बहुत ही अच्छे इनके लीव्स है, इसे भी cutting के थ्रू मैंने ग्रो किया है और इसी प्लास्टिक के एक पॉट में डीआईवाई मैंने शेयर किया था, उसी में cutting लगा दिया था और बहुत अच्छा मुझे रिजल्ट मिला है। इसे मैं इंडोर ही रखती हूँ। आगे जो प्लांट है इसे सॉन्ग ऑफ इंडिया कहते हैं। काफ़ी सुंदर इनके लीव्स होते हैं। Shade loving plant, indoor outdoor आप किसी भी साइड इस प्लांट को रख सकते हैं। cutting से बहुत अच्छा मुझे ये रिज़ल्ट मिला है और इस बार मैंने इनके पानी में भी ग्रो cutting आपके साथ शेयर किया था, उसका हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट भी शेयर किया था। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक शेयर कर दूंगी, तो आप देख सकते हैं। और यहाँ पर है रियो। रियो देखिए कितना अच्छा फ्रेंड्स, मैंने एक ही बेबी प्लांट इसका लगाया था इसी प्लास्टिक के पॉलीथीन में और आप देख सकते हैं अनगिनत इनकी बेबी प्लांट है। कम से कम यहाँ पर fifteen to sixteen baby plant इसी में ऐड हो गए होंगे। इतनी तेज़ी से ये प्लांट मल्टीप्लाई होता है। इंडोर के लिए बहुत ही अच्छा एक प्लांट है, हैंगिंग बास्केट में आप इसे लगा सकते हैं, तो इसे ज़रूर लगाइएगा। किसी भी टाइम आप लगाएंगे पूरे साल भर तो इनकी cutting कभी भी ख़राब नहीं होती है।
और यहाँ पर संजीजिया का बहुत ही सुंदर एक प्लांट है, कलर आप देख सकते हैं। ये शेड लविंग प्लांट होती है फ्रेंड्स, इसे धूप पसंद नहीं होता है और cutting इसकी बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रो हो जाता है। इसे भी मैंने एक प्लास्टिक के पॉट में लगा रखा है। तो cutting को मैं ज़्यादातर ग्रो करती हूँ फ्रेंड्स, कुछ टिप्स आपके साथ शेयर करती हूँ। जब भी cutting करनी होती है तो उसे कम से कम दो से तीन हफ्ते तक धूप में बिल्कुल नहीं रखना होता है। जब आपको लगे कि ऊपर की पत्तियाँ न्यू निकल रही है तब आप हल्की सी मॉर्निंग की धूप दे सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। और यहाँ पर देखिए और एक ड्रेसिना की वैरायटी है, इसे भी मैंने एक प्लास्टिक की बोतल को काट के कलर करके फिर इसमें लगा दिया। ये भी बहुत अच्छा रिजल्ट दिया है। इस प्लांट को भी आप धूप में रख सकते हैं, लेकिन जितने भी ऑर्नामेंटल प्लांट्स होते हैं फ्रेंड्स, उनको आप मॉर्निंग की दो से तीन घंटे की धूप दे सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। और ये इंडोर में चलने वाला बहुत ही अच्छा प्लांट होता है। और एक ऑर्नामेंटल प्लांट है, इसे पर्पल हार्ट कहते हैं। और छोटे से मैंने दही के डब्बे में कलर करके इसके दो ब्रांच लगा रखे थे और इतना अच्छा ग्रो हो गया है। और इनमें फ्लावरिंग भी होती है, देख सकते हैं आप, छोटे से पर्पल कलर का। और ये है ट्राई रियो, काफ़ी सुंदर इनके लीव्स होते हैं। रियो की तीन चार वैरायटी आती है, उनमें से ये शेड लविंग प्लांट होता है। और इंडोर में आप किसी भी कॉर्नर में घर में लगा दें तो ये प्लांट बहुत अच्छी तरीके से सर्वाइव करता है। और इनके भी साइड से बहुत सारे बेबी प्लांट ग्रो होते हैं अपने सीजन में। और ये है एल्युमिनियम प्लांट, काफ़ी सुंदर दिखने वाला ये प्लांट होता है और इसे इंडोर बहुत ही पसंद होता है। cutting के थ्रू ग्रो बहुत ही इजी तरीके से हम कर सकते हैं। और इसका रिज़ल्ट आप देख सकते हैं, मैंने छोटे से डिस्पोजल में लगाया है तो भी ये बहुत अच्छी तरीके से ग्रो हो गया है। और दो ब्रांच हो गए हैं इसके, मैंने हल्की सी पिंच कर दी थी। ये मैंने अगस्त लास्ट में लगाया था और अभी ग्रोथ आप देख सकते हैं। आगे जो ये प्लांट है ये है कोलियस। कोलियस को तो cutting से आप किसी भी टाइम ग्रो कर सकते हैं फ्रेंड्स, इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा मिलता है और तीन से चार दिन में इसका रिज़ल्ट हमें मिल जाता है। और सबसे अच्छी बात है कि इनके ढेरों सारे कलर मिल जाते हैं, तो cutting से मल्टीप्लाई करना बहुत ही ईजी होता है। और नीचे एक मैंने ब्लीडिंग हार्ट का छोटा सा ब्रांच लगा दिया था और मुझे उम्मीद भी नहीं था, लेकिन बहुत अच्छा ये प्लांट ग्रो हो गया है। और कोलियस मुझे बहुत ही अच्छा लगता है कलरफुल ऐड करने के लिए। ये प्लांट सबसे अच्छा और इजी और कम केयर में चलने वाला एवरग्रीन प्लांट होता है, तो इसे ये ज़रूर ऐड करना चाहिए होता है। cutting को ग्रो करने का और एक टिप्स शेयर करती हूँ फ्रेंड्स, जब भी हम cutting करते हैं तो कोशिश करना चाहिए कि हमें छोटे पॉट का यूज़ करें, क्योंकि उनको कम स्पेस मिल जाता है cutting को रूट्स निकालने के लिए, तो हमारा cutting बहुत जल्दी रिज़ल्ट भी दिखने को मिल जाता है। तो ज़्यादातर मैं ये पॉली बैग का या डिस्पोजल का या छोटी जो बोतल ख़राब पड़े रहते हैं उनको काट के उन्हीं में कटिंग से मैं लगाती हूँ। उससे मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट मिलता है। वही मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है आपके साथ शेयर करती हूँ। और जब भी कटिंग को लगाते हैं फ्रेंड्स, धूप से बचाना होता है और पानी का ख़ास तौर से ध्यान रखना होता है कि दिन में एक बार आप पानी दे सकते हैं। और यहाँ पर भी एक क्रोटन आप देख सकते हैं, एक छोटे से पॉली बैग में मैंने कितने सारे क्रोटन एक ही साथ ऐड किया है। मुझे काफ़ी अच्छा लगता है फ्रेंड्स, मैं अपनी गार्डन में ज़्यादातर क्रोटन को कटिंग के थ्रू ही ऐड करती हूँ और क्रोटन का रिज़ल्ट भी हमें बहुत ही अच्छा मिलता है। इनका रिज़ल्ट जल्दी से ख़राब भी नहीं होता है। तो ये फर्स्ट नंबर पे मेरा प्लांट रहता है क्रोटन। और सेकंड पे जो मैं रखती हूँ अपने गार्डन में ज़्यादातर कलेक्शन में, वो होती है सिंगोनियम। सिंगोनियम की ये जो पिंक कलर है, इसे भी मैंने इस बार गार्डन में फ़र्स्ट टाइम ऐड किया है कटिंग के थ्रू। और इनकी चार पांच वैरायटी है, बहुत सारी वैरायटी होती है सिंगोनियम की और बहुत ही इजी टू ग्रो होती है। कटिंग से ग्रो करना बहुत ही इजी होता है। तो कहीं पर भी आपको सिंगोनियम मिलती है तो उसे ज़रूर अपने गार्डन में ऐड कीजिए। तो वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। और मेरे चैनल पे पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए बेल आइकन के साथ, और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ फ्रेंड्स, तब तक के लिए नमस्कार, bye, happy gardening, take care friends.